सरकारी एजेंसी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के माध्यम से एक सॉफ्टवेयर तैयार किया गया। इसका उद्देश्य सॉफ्टवेयर के जरिए कोर्ट से जेल को जोड़ना, वही अलग अलग मामलों को लेकर जेल में कैद आरोपियों को लेकर होने वाली सुनवाई के दौरान यह सॉफ्टवेयर आवश्यक जानकारी कोर्ट को उपलब्ध कराएगा।
जेल प्रशासन को अदालतों की वर्तमान सूचना प्रणाली के साथ जोड़ने वाले प्रिज्म नामक इस सॉफ्टवेयर का क्रियान्वयन वर्धा में शुरू किया गया है, जिसे अन्य जगह पर लागू करने के लिए समय लगने की जानकारी बुधवार को सरकारी वकील ने दी। इसके बाद न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनिल किल्लोर से सरकार को तीन माह का समय प्रदान कर सुनवाई स्थगित कर दी गई। उल्लेखनीय है कि हाईकोर्ट की ओर से स्वयं संज्ञान लेकर इस मामले को जनहित याचिका के रूप में स्वीकृत किया था। अदालत मित्र के रूप में मुग्धा चांदुरकर और सरकार की ओर से ठाकरे ने पैरवी की। बुधवार को सुनवाई के दौरान सरकारी पक्ष की ओर से बताया गया कि वर्धा में इसे शुरू किया गया है, जहां पर सॉफ्टवेयर के संचालन का अध्ययन किया जा रहा है। यदि इसका संचालन बिना किसी व्यवधान के रहा तो इसे आगे बढ़ाया जाएगा। साथ ही अन्य स्थानों पर इसे लागू करने की प्रक्रिया शुरू होगी, किंतु इसके अध्ययन के लिए समय लगने की संभावना है। पुख्ता होने के बाद ही अगली पहल की जा सकेगी। इसके बाद संपूर्ण महाराष्ट्र की जेल और अदालतों को इंटीग्रेट किया जा सकेगा। कल सुनवाई के दौरान प्रशासन द्वारा दायर किए गए हलफनामा में बताया गया कि कर्नाटक राज्य विधि सेवा प्राधिकरण की ओर से जेल और विधि सेवा प्राधिकरण के बीच इलेक्ट्रॉनिक लिंक जोड़ने का मॉडल तैयार किया। एनआईसी ने वेब बेस्ड रिपोर्टिंग सिस्टम तैयार कर कर्नाटक राज्य विधि सेवा प्राधिकरण को दिया। सिस्टम के अनुसार जेल में बंद आरोपियों की वर्तमान संख्या, जिन आरोपियों के खिलाफ मामले लंबित है, उनकी जानकारी, यहाँ तक कि सीआरपीसी की धारा 436 ए के तहत जो कैदी लाभार्थी हो सकता है उसकी जानकारी भी एक दूसरे के बीच आदान प्रदान कर सकते हैं। राष्ट्रीय विधि सेवा प्राधिकरण की ओर से संबंधित को इसका अनुपालन करने की सूचना जारी की गई, लेकिन एनआईसी द्वारा कोर्ट के बीच इस लिंक को प्रस्थापित करना बाकी है। एनआईसी द्वारा जल्द ही इसे डेवलप करने का आश्वासन भी दिया था। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.